सबको प्रणाम। मेरा नाम है Dr.R.B.Dhavan. गत 30-35 वर्ष से ज्योतिष की प्रैक्टिस कर रहा हूँ और ज्योतिष पढ़ाता भी हूँ। आज की चर्चा है नक्षत्रों के संदर्भ में, और वो नक्षत्र अगर महिला का हो तो उस महिला का आकृति कैसी होती है, चेहरे की रंगत कैसी होती है, परिवार से संबंध कैसे होते हैं, उसका गृहस्थ आश्रम कैसा होता है, धन की स्थिति कैसी होती है, वो नौकरी करने वाली होती है या फिर पारिवारिक होती है, घरेलू महिला होती है। इन सब की चर्चा आज हम करने वाले हैं उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के लिए। मतलब उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिलाएं कैसी होती हैं। पुरुषों के लिए या महिलाओं के लिए ये मिक्स जो वीडियो हैं बहुत ही लंबे चौड़े विस्तार के साथ, वो इसी चैनल पर सभी नक्षत्रों के उपलब्ध हैं, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं अगर आपका उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है या कोई भी नक्षत्र है, क्योंकि सभी नक्षत्रों के वीडियो इसी चैनल पर अवेलेबल हैं। तो बात शुरू करते हैं, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिलाएं कैसी होती हैं। इस नक्षत्र की महिलाओं में वो सारे गुण तो होते ही हैं जो मैंने एक लंबे वीडियो में पुरुषों के लिए बताए हैं, और पुरुषों के लिए जो वीडियो है वो विस्तार से आपको प्राप्त होगा, भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
उसका लिंक उसका लिंक
लेकिन महिलाएं भी उस पुरुषों वाले गुणों से लगभग 80% तक परिपूर्ण होती हैं।
लेकिन हैं।
कुछ गुण उनमें अलग होते हैं। वो गुण या दोष क्या होते हैं उसी की आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिलाएं सुंदर तो होती हैं, आकर्षक होती हैं, प्रभावशालिनी होती हैं, यानी किसी पर भी अपना प्रभाव डालने में ये सक्षम होती हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार का प्रभाव हो, अपनी बात मनवाना हो या फिर कोई भी कार्य ऐसा हो जो कि उनका सीधे रास्ते पर उनको लाना हो, तो इसका प्रभाव भी होता है दूसरों पर, क्योंकि प्रभावशाली महिला होती हैं। छोटा इसका मस्तक होता है, मस्तक बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता, कहने का ये मतलब है। नाक नक्श इसके सुंदर होते हैं और आंख इसकी बड़ी होती हैं, मतलब आंखों का आकार सुंदर और बड़ा भी होता है। पवित्र आत्मा ये महिला होती हैं और सबका भला चाहने वाली होती हैं। जीवन के हर मुद्दे पर ईमानदारी से और मधुर भाषा का प्रयोग करते हुए उसको, उस मुद्दे को सुलझाने में सफल होती हैं। इनका जो पारिवारिक जीवन है उसके बारे में देखा जाए तो बचपन से कुछ रुकावटें होती हैं, कुछ बाधाओं का सामना, कुछ परेशानियों का सामना इनको करना पड़ता है। और फिर आगे चल कर के शादी के बाद पति से थोड़ा बहुत विचारों का विरोध रहता है हालांकि, लेकिन गृहस्थी पर इसका कोई विशेष असर नहीं पड़ता। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाली जो जातिका है कृतज्ञता की भावना रखने वाली होती हैं। ये धार्मिक भी होती हैं और धर्म भीरु होती हैं। धर्म में इनका बड़ा अच्छा विश्वास होता है। पुत्र सुख या संतान सुख की इनको प्राप्ति अवश्य होती है। इनका विद्या विनय से संपन्न होना इनके जीवन को बहुत ही सुंदर बनाने वाला हो सकता है। यानी शिक्षा का स्तर इनका कैसा है, शिक्षा का स्तर इनका अच्छा है तो इनका जीवन ही सुधर जाता है और इनका जीवन साथी सुंदर और सुयोग्य होता है। ये स्वयं भी आकर्षक होती हैं। ये जातिका अपनी वेशभूषा के लिए अतिरिक्त सावधान रहने वाली होती हैं, यानी पहनावे के मामले में ये थोड़ा सावधानी ज़्यादा बरतने वाली होती हैं। बोलने में मधुरता रखती हैं ये महिलाएं और इनका ये एक अतिरिक्त गुण होता है। इनमें यात्रा करने का इनको बहुत शौक होता है और ख़ास करके पहाड़ों से संबंधित यात्राएं हों, रमणीय स्थल हों, यात्रा में इनको विशेष रुचि होती है।
इनकी या इनकी
जैसे तीर्थ स्थान की यात्रा करनी हो तो भी इनको उसकी इच्छाएं होती हैं। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिलाएं, इनका व्यक्तित्व तो आकर्षक होता ही है, लेकिन पुरुष जातकों के विपरीत ये थोड़ी सी हट करने वाली भी होती हैं। बिना सोचे समझे कोई भी बात ये कह देती हैं। कभी-कभी ऐसा 20-25% महिलाओं जो कि इस नक्षत्र उत्तराषाढ़ा वाली हैं उनमें देखने को मिलेगा, लेकिन 75% में नहीं मिलेगा। फल ये होता है कि अनावश्यक विवादों में उलझ जाने के कारण से ऐसी स्थिति अगर हो तो 25% वाली, जैसे कि मैंने आपको बताई है, तो इस स्वभाव जो कि दोष वाला स्वभाव होगा, इन्हें बचना ज़रूरी है और बचना चाहिए।
ये जातिकाएं ऐसी
सुशिक्षित होती हैं जिनका जन्म उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में होता है और अध्यापन या बैंकिंग सर्विस से ये सफलता को प्राप्त कर सकती हैं। वैवाहिक जीवन वैसे तो लगभग सुखी होता है इनका, परंतु पति से थोड़ा बहुत विचारों का मतभेद इनको रह सकता है।
वायु विकार के शिकायत भी इनको शरीर में कभी-कभी परेशान कर सकती है। इसी तरह इन्हें अपने गर्भाशय से संबंधित कोई परेशानी हो तो उसके मामले में भी सावधानी थोड़ी ज़्यादा बरतने की ज़रूरत होती है। इनका जीवन साथी सुंदर, सुयोग्य और स्वयं में आकर्षक तो होता ही है। ये जातिका अपनी वेशभूषा के लिए थोड़ी ज़्यादा सतर्क रहने वाली और ज़्यादा ध्यान देने वाली होती है। बोलने में मधुरता, ये इसका विशेष गुण होता है। और इसमें यात्रा करने का शौक भी मैंने आपको बताया है, वो विशेष होता है। इस महिलाओं में पहाड़ों की यात्रा या तीर्थ स्थानों की यात्रा, इस प्रकार की यात्राएं हैं वो छोटी बड़ी करने की बड़ी शौकीन होती हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें आपने जाना कि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में जन्म लेने वाली महिलाएं कैसी होती हैं, क्या भिन्नताएं होती हैं पुरुषों जिनका जन्म उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में होता है उनसे किस प्रकार की भिन्नताएं होती हैं इसमें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर तो कर ही दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और दोस्तों एक ज़रूरी कमेंट्स भी डाल दीजिएगा कि आपको किस तरह के वीडियो देखना आप चाहेंगे इस चैनल पर। और अगर आप ज्योतिषीय मार्गदर्शन चाहते हैं, कंसल्टेशन चाहते हैं तो वो पेड सर्विस है। आप इसी दिए गए नंबर पर या डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिए गए हैं, व्हाट्सएप करके फीस की पूछताछ कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे श्रवण नक्षत्र वाली महिलाएं कैसी होती हैं ये जानने के लिए। नमस्कार।